Hey everyone, I am Dr. Foram Parekh. Welcome to my Gyne Care channel. तो आज हम डिस्कस करेंगे पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम यानी कि PCOS के बारे में, जो काफ़ी रिक्वेस्टेड टॉपिक है। तो यस, कॉमनली क्वेश्चन ये मुझे पूछा जाता है कि PCOD और PCOS सेम है। तो यस, ये दोनों सेम ही कंडीशन है। पहले ऐसा था कि PCOD सिर्फ ओवरी तक ही सीमित है, बट इवेंचुअली पता चला कि it is a just tip of iceberg और उसके पीछे पूरा मेटाबॉलिक सिंड्रोम और हार्मोनल इम्बैलेंस का पूरा बंच है। सो, अब हम PCOD को एज ए PCOS ही रिफ़र करेंगे। तो PCOS का इतना हाइप क्यों है? तो पहले उसके बहुत ही कम केसेस देखे जाते हैं, but last five to ten years में उसके केसेस इतने बढ़ गए, इतना स्पाइक आया है कि अभी दस में से हर एक लड़की को PCOS होता है और ये अभी इस गायनिक का पेंडेमिक बन गया है। तो चलिए जानते हैं कि PCOS किस वजह से होता है। तो फर्स्ट जेनेटिक, ये फैमिली में पाया जाता है। सेकेंड इज़ एनवायरमेंटल, यानी कि मॉडर्न लाइफस्टाइल, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट और रिवर्सिबल फैक्टर है। आजकल की महिलाओं को लाइफस्टाइल बिजी रहती है, जिसकी वजह से उसको काफ़ी बार कुकिंग के लिए टाइम नहीं मिलता है। वो पैक्ड फूड, जंक फूड और शुगर की बैक्ड आइटम्स खा लेती है। सेकेंड थिंग इज़ कि आज की women most of the times dual duty निभाती है, एक एक तरफ घर का वर्क और दूसरी तरफ जॉब का प्रेशर, सो वो काफ़ी तनाव में रहती है। Second important factor sedentary lifestyle. पहले के कंपैरिजन में अभी फिज़िकल एक्टिविटी बहुत ही कम हो गई है। स्टूडेंट्स या तो मोबाइल पे रहते हैं या फिर वीडियो गेम्स प्ले करते हैं, और फीमेल जो है वर्किंग वुमन है वो लैपटॉप या फिर टीवी पे ऑक्यूपाइड रहती है, तो उस वजह से हमारी फिज़िकल एक्टिविटी बहुत ही कम हो गई है। बेसिकली हमारी बॉडी मूवमेंट के लिए बनी है और कांस्टेंट बैठे रहने से PCOS का प्रमाण भी बढ़ता है और बैक के मसल भी स्टिफ हो जाते हैं। So I would definitely recommend कि एक घंटा कांस्टेंट बैठने के बाद आप तो या तो स्ट्रेचिंग करना चाहिए या फिर बाहर जाके चक्कर लगाना चाहिए। तो अब बात करते हैं PCOS के फीचर्स के बारे में। बट आगे बढ़ने से पहले हम एक बार मेंस्ट्रुअल साइकिल को शॉर्ट में रिवाइज़ कर लेते हैं ताकि ये वीडियो समझना आपके लिए आसान रहे। और अगर फिर भी आपको कोई कन्फ्यूजन हो तो ये डिटेल वीडियो आप देख सकते हैं। जैसे हमने पहले देखा कि ब्रेन का जो एफएसएच नाम का हार्मोन है वो ओवरी में एग का ग्रोथ बढ़ाता है, फिर जो एग है वो बड़ा होके एस्ट्रोजन हार्मोन बनाता है और जो एस्ट्रोजन है वो ब्रेन में से एलएच नाम का हार्मोन रिलीज़ करता है। और जैसे एलएच का पीक बढ़ता है तो उसके 24 आवर्स के बाद ओव्यूलेशन यानी कि जो बीज है वो ओवरी से अलग होके बीजदानी में जाता है, गर्भ की नली में जाता है।
ओव्यूलेशन के बाद जो फॉलिकल का पार्ट बचता है उसको बोलते हैं कॉर्पस ल्यूटियम। कॉर्पस ल्यूटियम है वो प्रोजेस्टेरोन हार्मोन बनाता है जो प्रेगनेंसी को सपोर्ट करता है। अगर एक के एक का फलन स्पर्म के द्वारा नहीं होता है तो जो कॉर्पस ल्यूटियम है वो प्रोजेस्टेरोन बनाना चौदह दिन के बाद बंद कर देता है, जिसके बाद पीरियड्स आ जाता है। तो ये हुआ हमारा नॉर्मल मेंस्ट्रुअल साइकिल। PCOS के सारे लक्षण आपस में इंटरकनेक्टेड है। तो फर्स्ट है एनओव्यूलेशन, यानी कि आपका जो एग है वो मैच्योर होके ओवरी में से ट्यूब में रिलीज़ ही नहीं हो रहा है, जिसको हम एनओव्यूलेशन बोलते हैं। सारी कंडीशन का कल्प्रिट है इंसुलिन रेजिस्टेंस, यानी कि इंसुलिन नाम का हार्मोन ठीक से काम नहीं कर पा रहा है। बेसिकली इंसुलिन एक अंतस्त्राव है जो बॉडी में स्वादुपिंड यानी कि पेंक्रियाज में से रिलीज़ होता है। जब भी हम खाना खाते हैं तो बॉडी में शुगर का लेवल बढ़ जाता है, तो उसके रिस्पॉन्स में पेंक्रियाज है वो इंसुलिन को ब्लड में रिलीज़ करता है। इंसुलिन बेसिकली बॉडी के हर एक सेल यानी कि कोश को ग्लूकोज को यूटिलाइज करने में मदद करता है। अगर बॉडी में शुगर बढ़ गया है तो इंसुलिन है वो शुगर को फैट में कन्वर्ट करके लीवर में as a future fuel store करता है। तो जब भी आप ज़्यादा स्वीट्स खा रहे हो तो जो एक्स्ट्रा ग्लूकोज है वो चर्बी के रूप में लीवर में स्टोर होता है। और जब भी आप फास्ट कर रहे हो या फिर लंबे टाइम तक खाना नहीं खाया है तो वो जो फैट है वो वापस ग्लूकोज में कन्वर्ट करने का काम जो है वो इंसुलिन करता है। तो बेसिकली इंसुलिन है हमारे बॉडी का फ्यूल मैनेजर है और इसी वजह से जो डॉक्टर है वो वेट लॉस के लिए ऑयली फूड के साथ स्वीट्स को भी कम करने की एडवाइस देते हैं। तो आप जानते हैं कि इंसुलिन रेजिस्टेंस क्या होता है। ये PCOS के अलावा टाइप टू डायबिटीज़ के पेशेंट्स में भी देखा जाता है। तो बेसिकली इंसुलिन रेजिस्टेंस के कारण जो शरीर का कोष है वो इंसुलिन को यूज़ नहीं कर पाता, तो उसके कंसिक्वेंसेस क्या होते हैं? तो ब्लड में इंसुलिन जमा हो रहा है जिससे इंसुलिन का लेवल ब्लड में बढ़ जाता है। दूसरी तरफ है जो ब्लड का जो ग्लूकोज है वो यूटिलाइज नहीं हो रहा है तो उसका लेवल भी बढ़ गया, जिसको बोलते हैं हम हाइपरग्लाइसेमिया। तो जब भी हमने देखा पहले कि ग्लूकोज बढ़ जाता है तो जो पैंक्रियास है वो और भी इंसुलिन बढ़ाता है, जिससे इंसुलिन का लेवल बहुत ही बढ़ जाता है और उसको बोलते हैं हाइपर इंसुलिनेमिया। जो PCOS का कैरेक्टरिस्टिक फीचर है कि फास्टिंग हाइपर इंसुलिनेमिया, यानी कि भूखे पेट इंसुलिन का लेवल बहुत ज़्यादा हाई आता है। इंसुलिन रेजिस्टेंस की वजह से जो हमारी फॉलिकल में एग होता है वो ब्लड में से ग्लूकोज को यूज़ नहीं कर पाता, जिसकी वजह से उसका ग्रोथ अटक जाता है और जनरली दो से आठ एम एम के बीच में जो फॉलिकल की मात्रा है वो बढ़ जाती है। वो जनरली ओवरी के अराउंड, ओवरी के बाहर के विस्तार में जमा हो जाती है, जैसे मोतियों की माला बनी हो, और उसमें काफ़ी बार पानी भी भर जाता है जिसको हम सिस्ट बोलते हैं।
नॉर्मली हर महीने एक या दो फॉलिकल है वो 18 से 20 एमएम तक पहुंच के मैच्योर होके एग को रिलीज़ करती है। बट यहाँ पे PCOS में ऑलरेडी 12 से 15 फॉलिकल जमा है, प्लस इंसुलिन रेजिस्टेंस की वजह से किसी को भी ग्लूकोज पूरा नहीं मिल रहा है, जिसकी वजह से उसका ग्रोथ है वो 2 से 8 एमएम तक अटक जाता है। तो ये ऐसी सिचुएशन हो गई कि एक या दो लोगों का खाना बनाया है और 12-15 लोग आ गए, जिसकी वजह से किसी को भी पूरा नहीं मिलता। प्लस इंसुलिन बढ़ने से वो एज ए ग्रोथ फैक्टर काम करता है और ओवरी में सूजन बढ़ाता है, ओवरी को बल्कि बनाता है। थर्ड थिंग इज़ इंसुलिन है वो एलएच नाम का हार्मोन है वो बढ़ाता है, जिसकी वजह से एंड्रोजन्स यानी कि स्त्री में पुरुष का अंतस्राव है उसका प्रमाण बढ़ जाता है। PCOS का सेकेंड सिम्टम होता है ओलिगोमेनोरिया या एमेनोरिया, यानी कि पीरियड्स या तो इरेगुलर आते हैं या दवाइयों के बिना बिल्कुल नहीं आते, या फिर आते हैं तो बहुत ज़्यादा आते हैं। तो ये किस वजह से होता है ये जानते हैं। तो जनरली हमने देखा कि नॉर्मल साइकिल में एक या दो अंडे जो है वो मैच्योर होते हैं, बट PCOS में बहुत सारे अंडे बन रहे हैं, तो वो जो है वो सारे मिलके एस्ट्रोजन का हार्मोन बढ़ाते हैं, जो इवेंचुअली एलएच का हार्मोन बढ़ाता है। नॉर्मल साइकिल में एलएच पीक के बाद ओव्यूलेशन यानी कि एग जो है वो रिलीज़ होता है, जिसके बाद फॉलिकल है वो प्रोजेस्टेरोन हार्मोन बनाती है जो प्रेगनेंसी को सपोर्ट करता है। अगर प्रेगनेंसी नहीं रहती है तो प्रोजेस्टेरोन ब्रेन में से एलएच का प्रोडक्शन रुकवाता है, जिसको हम नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म बोलते हैं। बट यहाँ पे PCOS में ना तो एग रिलीज़ हो रहा है ना तो प्रोजेस्टेरोन बनता है, जिसकी वजह से आता है हमारा तीसरा सिम्टम यानी कि इनफर्टिलिटी, यानी कि प्रेगनेंसी रहने में दिक्कत होना। बिसाइड्स एलएच एस्ट्रोजन का लेवल भी बॉडी में बढ़ जाता है, क्योंकि जो सेंट्रल नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म है उससे उसका कंट्रोल ख़त्म हो चुका है। तो बढ़ता हुआ एस्ट्रोजन है यूट्रस की अंदर की दीवार को थिक करता है और एक लेवल के बाद वो पूरा थिक जो अंदर का दीवार है वो एज ए पीरियड शेड होता है, जिससे हैवी ब्लीडिंग आता है। PCOS के पेशेंट में बढ़ता हुआ एलएच एंड्रोजन्स यानी कि पुरुष के अंतस्त्राव को बढ़ाता है, जिसको हम बोलते हैं हाइपर एंड्रोजनिज्म, जो आता है हमारा फोर्थ सिम्टम। इस कंडीशन में लड़की की बॉडी में अनयूजुअल जगह यानी कि फेस पे, चिन पे, पेट पे, थाई पे और बैक पे बालों का ग्रोथ बढ़ जाता है। इसके अलावा फेस पे पिंपल्स आ जाते हैं और कुछ फीमेल में डार्क पैचेस जो बैक ऑफ द नेक और बगल में दिखने को मिलते हैं, जिसको हम मेडिकल टर्म में एकेंथोसिस नाइग्रिकन्स बोलते हैं। और इसके अलावा काफ़ी फीमेल को हेयर फॉल भी होता है। PCOS के पेशेंट्स इंसुलिन रेजिस्टेंस की वजह से वेट गेन बहुत इजीली करते हैं और उसको वेट लॉस करने में बहुत ही दिक्कत होती है, जिसकी वजह से होता है ओबेसिटी यानी कि चर्बी होना, चर्बी ज़्यादा बढ़ना। और उसके अलावा पुअर कॉस्मेटिक और ओबेसिटी की वजह से जो PCOS के पेशेंट्स हैं उसमें कॉन्फिडेंस कम हो जाता है और वो तनाव में रहते हैं और लॉन्ग टर्म में वो डिप्रेशन का शिकार भी होते हैं।
I know ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स और लेंथी सेशन हो गया, बट ये पेशेंट्स के अलावा मेरे मेडिकल और पैरामेडिकल फ्रेंड्स की तरफ से भी रिक्वेस्टेड टॉपिक था, तो ये पूरा मैंने डेप्थ में समझाया। I hope आपको सब समझ में आ गया होगा। और इस सेशन को लेके आपको कोई भी कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। I will be happy to answer them all. तो नेक्स्ट पार्ट में हम डिस्कस करेंगे PCOS के डायग्नोसिस और मैनेजमेंट के बारे में। So put on hold together for next new and informative video. Thank you all.